हेलो, आज मैंने बनाई हूँ masala Paneer. तो थोड़ा चटपटा है और तर्री भी अच्छी है उसमें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने दो टेबलस्पून तेल डाली हूँ, उसमें गरम मसाला खड़े वाले कूट के डाला है, थोड़ा सा क्रश करके, और एक टीस्पून ज़ीरा और एक बड़ा प्याज। इसे हम अच्छे से ब्राउन होने देंगे। अच्छे से ब्राउन कर लें। फिर इसमें एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद इसको एक मिनट थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक भुनेंगे। थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट अच्छे से भुन जाए। उसके बाद दो टमाटर मैंने, दो टमाटर में दो हरी मिर्ची डाल के पीस लिया है, इसे भी मैंने डाल दिया। अब हम गरम मसाला डालेंगे। दो टेबल, दो टीस्पून धनी, धनिया पाउडर, दो टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर और हाफ टीस्पून हल्दी। और नमक टेस्ट के हिसाब से इसे अच्छे से भून लेंगे। इसके जो तेल है छूटे जब तक के। अब हम एक फ्राई पैन में बटर मेल्ट कर लेंगे। इसमें हाफ टीस्पून हल्दी, हाफ हाफ टीस्पून लाल मिर्ची और हाफ टीस्पून धनिया पाउडर डाल के, पनीर डाल के अच्छे से टॉस कर लेंगे। और फिर पाँच मिनट के लिए इसे अच्छे से टॉस कर लें और फिर इसके बाद फिर से हम अपने भुना मसाले में आएंगे। तो ये जो मसाला है इसे अच्छे से भून लेना है, इसकी तर्री अच्छे से निकल जाए। और इसके बाद मैं दो टीस्पून मलाई डालूँगी। रेगुलर जो मलाई आती, क्रीम आती, जो आपके पास अवेलेबल है वो आप डालें और इसे भी अच्छे से भून लें। और कसूरी मेथी को मैंने भून के थोड़ा सा क्रश कर लिया और उसे भी इस तरह डाल देंगे और सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। और फिर हमारा टॉस किया हुआ पनीर डाल देंगे, पानी एडजस्ट कर लेंगे और फिर दस पाँच मिनट के लिए स्लो आंच पर अच्छे से इसे पका लेंगे और हरा धनिया के साथ सर्व करेंगे गर्मा गर्म नान, पराठे या फिर चपाती। आपको जिससे एंजॉय करना है उससे एंजॉय करें। और आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching, bye.